हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Desi Profit Talk. और आज हम बात करने वाले हैं एक सब्सक्राइबर है, उन्होंने हमसे कमेंट करके पूछा हुआ है कि वो सेल्फ एम्प्लॉयड है और उनको Bajaj Finance से जो है 25 लाख रुपए का home loan लेना है और वो लेना है उनको 20 सालों के लिए और उनका क्रेडिट स्कोर जो है 750 है, तो उनको किस रेट ऑफ इंटरेस्ट पर जो है यहाँ पे home loan ऑफर किया जाएगा, तो इसी के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन आपको देने वाले हैं डिटेल में। तो अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को जरूर ऑल पे कर दीजिएगा। तो चलिए आज शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इसके फीचर्स वगैरह को देख लेते हैं। तो इंटरेस्ट रेट की जो यहाँ पे स्टार्टिंग होती है वो आपकी होती है साढ़े आठ परसेंट से और मैक्सिमम पंद्रह करोड़ तक का आप यहाँ से लोन ले सकते हो और वो भी चालीस सालों के लिए। कोई भी बैंक और फाइनेंस कंपनी आपको चालीस साल के लिए लोन प्रोवाइड नहीं करती, वहीं Bajaj Finance आपको मैक्सिमम चालीस साल के लिए home loan प्रोवाइड करती है। मिनिमम यहाँ पे चार लाख रुपए का लोन अमाउंट ले सकते हो और मैक्सिमम पंद्रह करोड़ तक का आप लोन अमाउंट ले सकते हो। लो इंटरेस्ट रेट यहाँ पे स्टार्टिंग हो रही है जो कि साढ़े आठ परसेंट है। अप्रूवल आपका 48 आवर्स के अंदर जो है अप्रूवल आपका कर जाता है। कोई भी आपको फॉरक्लोजर फीस और कोई भी प्री पेमेंट चार्जेस यहाँ पे नहीं लगेंगे। अब यहाँ पे जैसे रेट ऑफ इंटरेस्ट देख लेते हैं, तो यहाँ पे देख सकते हो अगर आप सैलरीड इंडिविजुअल हो तो 8.50 से स्टार्टिंग होगी, 14% तक आपका जाएगा और वही सेल्फ एम्प्लॉयड होगे तो 9.10 से स्टार्टिंग और 15% तक जाएगा। और जो डॉक्टर्स हैं उनके लिए भी home loan की अलग स्कीम चलती है जिसमें 8.60 से स्टार्टिंग होती है और मैक्सिमम 14% तक यहाँ पे आपका जाता है। जो सब्सक्राइबर था उन्होंने पूछा था मैं सेल्फ एम्प्लॉयड हूँ और उनका क्रेडिट स्कोर 750 है, तो आपको आराम से जो है यहाँ पे 9.10 के रेट ऑफ इंटरेस्ट पर मिल जाना चाहिए अगर आपका जो है क्रेडिट स्कोर साढ़े सात सौ के ऊपर है तो। तो देखिए 9.10 रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे हमने ले लिया। अब यहाँ पे हम आ जाते हैं अपने EMI Calculator पे, जहां पे उनको home loan का ईएमआई जानना है कितना बनेगा। तो 25 लाख का अमाउंट लेना है, 9.10 हमने जो मिनिमम रेट ऑफ इंटरेस्ट चल रहा है वो यहाँ पे ले लिया सेल्फ एम्प्लॉयड के लिए, और यहाँ पे लोन लेना है 20 सालों के लिए, मैक्सिमम आप 40 साल के लिए यहाँ से home loan ले सकते हो। तो 25 लाख का लोन 20 सालों के लिए 9.1 के रेट ऑफ इंटरेस्ट पर महीने की किस्त आपकी बनेगी बाईस हजार छह सौ चौवन रुपए की, और इंटरेस्ट आपको देखिए पे करना पड़ेगा उनतीस लाख सैंतीस हजार रुपए का। वहीं टोटल पेमेंट आपको करनी होगी चौवन लाख सैंतीस हजार जो आपको Bajaj Finance से वापस करनी होगी। यहाँ पे आप देख सकते हो प्रिंसिपल लोन अमाउंट जो आपने लिया है 25 लाख का वो 46% है और टोटल इंटरेस्ट जो आप चुका रहे हो जो कि 29 लाख का है तो वो है आपका 54%। इस तरीके से आप अपना ईएमआई और टोटल इंटरेस्ट कैलकुलेट करके यहाँ से देख सकते हो। तो इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब यहाँ पे कुछ फीस एंड चार्जेस देख लेते हैं। तो प्रोसेसिंग फीस 7% तक लग सकती है आपके लोन अमाउंट का। अब वो डिपेंड करेगा आप जो है यहाँ पे कितना लोन अमाउंट ले रहे हो और कौन सी कैटेगरी से आते हो। जैसे सैलरीड के लिए जो है प्रोसेसिंग फीस भी कम लगती है, सेल्फ एम्प्लॉयड के लिए थोड़ी सी प्रोसेसिंग फीस हो सकता है ज़्यादा लगे। अब यहाँ पे बाउंस चार्जेस क्या है, आप जितना लोन अमाउंट लोगे उसके हिसाब से यहाँ पे बाउंस चार्जेस हैं। 15 लाख तक का जो है home loan का अमाउंट लेते हो तो पाँच सौ रुपये बाउंस चार्जेस है। 15 लाख से 30 लाख लेते हो एक हज़ार रुपये, 30 लाख से 50 लाख लेते हो पंद्रह सौ रुपये, 50 लाख से 1 करोड़ लेते हो दो हज़ार रुपये, 1 करोड़ से 5 करोड़ का लोन लेते हो तीन हज़ार रुपये के आपके बाउंस चार्जेस लगेंगे। 5 करोड़ से 10 करोड़ लेते हो पाँच हज़ार रुपये और 10 करोड़ के ऊपर का लोन लेते हो तो आपको दस हज़ार रुपये तक जो है बाउंस चार्जेस यहाँ पे देने पड़ सकते हैं।
पेनल्टी इंटरेस्ट क्या है, 24% पर एनम के हिसाब से यहाँ पे जो है यहाँ पे आपका पेनल्टी इंटरेस्ट लग सकता है। सिक्योर फीस जो है दस हजार रुपए तक आपको देनी पड़ेगी। इसके अलावा जो interest and principal statement charges nil है, पार्ट प्री पेमेंट चार्जेस नील है, फॉरक्लोजर चार्जेस नील है। Hard copy loan statement charges जो है पांच सौ रुपए तक लगेंगे आपके। तो ये देखिए इसके कुछ फीस और हिडन चार्जेस हैं जिसको आपको डिटेल में यहाँ पे देख सकते हो। अब यहाँ पे हम आ जाते हैं कुछ और बैंक भी देख लेते हैं, उनमें इस समय home loan का रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या चल रहा है। तो देखिए अगर आप एसबीआई में लेने जाते हो तो 8.40 से स्टार्टिंग होगी। एचडीएफसी में अगर आप लेते हो 8.35 से स्टार्टिंग है, एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस 8.40 से स्टार्टिंग है, आईसीआईसीआई बैंक में 8.75, कोटक महिंद्रा में 8.70, पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस साढ़े आठ percent, Punjab National Bank 8.45, Bank of Baroda 8.40, Union Bank of India 8.40, IDFC First Bank 8.75, L&T Finance 8.60, Bajaj Housing Finance साढ़े आठ परसेंट जैसे कि बता चुके हैं, टाटा कैपिटल हाउसिंग फाइनेंस 8.70 और फेडरल बैंक 8.80। तो ये कुछ टॉप बैंक्स और फाइनेंस कंपनी रही जिसमें आप रेट ऑफ इंटरेस्ट देख सकते हो home loan का। ये सिर्फ स्टार्टिंग है, जरूरी नहीं आपको इसी पॉइंट पर मिले। ये तो सिर्फ जो है मिनिमम जो चल रहा होगा या तो प्री अप्रूव्ड में जो है रेट ऑफ इंटरेस्ट सबसे कम जो है प्री अप्रूव्ड में मिलता है, और जो सैलरीड इंडिविजुअल होंगे और जैसे कि अगर कोई गवर्नमेंट जॉब वगैरह करते हैं तो उसी केस में आपको जो है मिनिमम रेट ऑफ इंटरेस्ट पर जो है यहाँ पे लोन मिलता है। और अगर आपका क्रेडिट स्कोर भी काफी अच्छा है तो भी आपको मिनिमम रेट ऑफ इंटरेस्ट पर बैंक और फाइनेंस कंपनी लोन प्रोवाइड करती है, वो भी काफी कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पर। अब यहाँ पे कौन से टाइप ऑफ home loan चलते हैं, तो सबसे पहले आता है Bajaj housing finance home loan, जिसमें आपको 48 आवर्स के अंदर जो है आपका लोन जो है अप्रूव कर दिया जाता है। इस स्कीम में आप मैक्सिमम 5 करोड़ तक का लोन अमाउंट ले सकते हो और वो भी 40 साल के लिए। इसके अलावा जो डॉक्टर्स वगैरह हैं उनके लिए भी जो है अगर कोई उनको घर परचेस करना है उसके लिए जो है यहाँ पे काफ़ी कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पर उनको लोन प्रोवाइड किया जाता है डॉक्टर्स के लिए, 5 करोड़ तक का लोन ले सकते हैं। बजाज अगर आप balance transfer कराना है किसी अदर बैंक या हाउसिंग फाइनेंस कंपनी में अगर आपका home loan चल रहा है वहां पे मान लीजिए रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा पे जो है ऑफर किया जा रहा था, 9.5% पे आपने लिया था मान लीजिए home loan, तो अगर bajaj finance में आपको जो है यहाँ पे 9% के अराउंड मिल जाता तो आप उसको balance transfer यहाँ पे करा सकते हो। इसके अलावा यहाँ पे टॉप अप home loan भी चलता है। अगर आप मान लीजिए आपका home loan है एक, उसके ऊपर आपको अपनी पर्सनल नीड के लिए एक और लोन चाहिए तो यहाँ पे टॉप अप home loan भी मिलता है, जिसको आप जो है वेडिंग, मेडिकल ट्रीटमेंट हो गया, एजुकेशन हो गया, उसके लिए यूज कर सकते हो और 1 करोड़ तक का जो है मैक्सिमम लोन ले सकते हो आप। इसके अलावा यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या रिक्वायर होता है यहाँ से home loan लेने के लिए, तो जो सैलरीड होंगे, रेजिडेंट इंडियन होने चाहिए सबसे पहले तो मिनिमम एज अप्लाई करने की 23 साल और मैक्सिमम 62 की एज तक जो है आप अपने लोन को चुका सकते हो। तो कोई भी प्राइवेट सेक्टर का और पब्लिक सेक्टर का एम्प्लॉय जो है अप्लाई कर सकता है। मिनिमम एक्सपीरियंस कम से कम 3 साल का रिक्वायर होता है। फिर वही सेल्फ एम्प्लॉयड के लिए एलिजिबिलिटी दे सकते हो, इंडियन रेजिडेंट अप्लाई कर सकता है, 25 साल मिनिमम एज अप्लाई करने की है, मैक्सिमम 70 ईयर्स की एज तक जो अपने लोन को चुका सकता है। बिजनेस एक्सपीरियंस जो है उसका जो है कम से कम 5 साल का होना चाहिए। उसके अलावा जो डॉक्यूमेंट रिक्वायर होते हैं वो देख लेते हैं, तो केवाईसी के डॉक्यूमेंट देख सकते हो, प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी जिसमें आप Aadhaar card, PAN card, passport दे सकते हो। वहीं एड्रेस प्रूफ में अपना कोई बिल, पासबुक वगैरह दे सकते हो। प्रॉपर्टी रिलेटेड डॉक्यूमेंट में आप title deed, allotment letter, property tax receipt दिखा सकते हो।
उसके अलावा जो सैलरीड के लिए इनकम प्रूफ के लिए रिक्वायरमेंट होता है सैलरी स्लिप लास्ट थ्री मंथ का, और यहाँ पे सेल्फ एम्प्लॉयड प्रोफेशनल और नॉन प्रोफेशनल के लिए business proof, bank account statement last six month का रिक्वायर होता है, और आईटीआर और प्रॉफिट और लॉस अकाउंट स्टेटमेंट देना पड़ेगा जो भी सेल्फ एम्प्लॉयड प्रोफेशनल और नॉन प्रोफेशनल की कैटेगरी में आते हैं। और अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड प्रोफेशनल जैसे डॉक्टर्स की कैटेगरी में आते हो तो एजुकेशनल सर्टिफिकेट आप देना पड़ेगा आपको, विद एमबीबीएस की जो डिग्री वगैरह होगी वो आपको देना पड़ेगा। जो सीए वगैरह है उनको अपना प्रैक्टिस सर्टिफिकेट है वो यहाँ पे दिखाना पड़ेगा। तो ये देखिए कुछ जो है डॉक्यूमेंट रिक्वायर होते हैं Bajaj Housing Finance से home loan लेने के लिए। अब अगर आपको अप्लाई करना है तो आप कैसे कर सकते हो, तो यहाँ पे देखिए अप्लाई नाउ का आपको लिंक मिल जाएगा। जैसे इस लिंक पे आप क्लिक करोगे आपको यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन डालनी पड़ेगी, जैसे अपना नाम, मोबाइल नंबर और एम्प्लॉयमेंट टाइप, मतलब आप सैलरीड हो, सेल्फ एम्प्लॉयड हो, डॉक्टर हो, प्रोफेशनल वगैरह हो। फिर यहाँ पे आपको चुनना होगा आपको किस टाइप का लोन लेना और अप्लाई अप्लाई बटन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको जो है एक ओटीपी आएगा, जो भी आपने मोबाइल नंबर डाला होगा ओटीपी आप वेरीफाई करोगे। उसके बाद आपको जो है मंथली इनकम अपनी डालनी पड़ेगी, कितना आपको लोन अमाउंट की जरूरत है, आपको प्रॉपर्टी जो है यहाँ पे दिखानी पड़ेगी। उसके बाद प्रॉपर्टी रिलेटेड कुछ जो है यहाँ पे चीजें आपको डालनी पड़ेंगी। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में आपको date of birth, PAN card number और कुछ अदर डिटेल्स जो है आपसे मांगी जाएगी, जैसे कि ऑक्यूपेशन टाइप, आप जो है नौकरी कहाँ करते हो, किस कंपनी में करते हो। उसके बाद आपको सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप जो है एप्लीकेशन अपना सबमिट कर दोगे तो Bajaj Finance के जो रिप्रेजेंटेटिव होंगे वो आपको कॉल वगैरह करेंगे और नेक्स्ट स्टेप के लिए आपको बताएंगे कि आपको क्या करना है। तो ये देखिए यहाँ पे सिंपल प्रोसेस रहता है अप्लाई करने का। और अगर आपको लोन के ऑफर वगैरह जानने हैं वो आप इस वेबसाइट पर चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पे हर बैंक का home loan, personal loan, car loan, two wheeler loan, education loan, saving account, credit card के आपको ऑफर वगैरह के लिंक मिल जाएंगे। अब यहाँ पे अगर आपको Bajaj Finance से home loan के बारे में जानना है तो यहाँ पे देखिए Bajaj Finance से home loan का आपको लिंक मिल जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ इन्फॉर्मेशन वगैरह, जैसे कि फीचर्स वगैरह आपको क्या मिलेंगे, डायरेक्ट आप अप्लाई करने का लिंक मिल जाएगा। इसके अलावा एलिजिबिलिटी वगैरह, कोई स्पेशल ऑफर वगैरह चल रहा होगा यहाँ पे तो ऑफर वगैरह भी आप चेकआउट कर सकते हो। सारी इन्फॉर्मेशन आपको इस वेबसाइट पर देखने को मिल जाएगी। तो इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, एक बार जाके जरूर चेकआउट करिएगा। तो इन्फॉर्मेशन अगर आपको हमारी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और हमें आप कमेंट करके बता सकते हो कि आगे आपकी कोई क्वेरी वगैरह है लोन से रिलेटेड। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।